दोस्तों, आज मैं आपके साथ ऐसा एक सोल्यूशन लाई हूँ, ऐसा वीडियो लाई हूँ जिससे आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएँगी। चाहे आपके लोहे के बर्तन हो, पीतल के बर्तन हो, एल्युमिनियम के बर्तन हो, स्टील के बर्तन हो, तांबा हो, पीतल हो, जो भी बर्तन है सब एक इस पाउडर से एकदम से नया जैसा हो जाएगा। आप इसको बहुत जल्दी से प्रिपेयर कर सकते हैं और इसको बनाकर आप महीनों तक रख लेते हैं। देखिए, तांबे के बर्तन और पीतल के बर्तन साफ़ करने के बहुत सारे तरीके मैंने आपके साथ शेयर किए हैं और मैं फॉलो भी करती हूँ। बट उसमें होता क्या है, हम हफ़्ते बाद उसको बनाते हैं, हफ़्ते बाद ये बर्तनों को क्लीन करते हैं। बट पीतल और तांबे के बर्तन ना बहुत ही जल्दी से काले हो जाते हैं। जैसे आज आपने क्लीन किए, नेक्स्ट डे हवा के टच में, हवा के संपर्क में आते या पानी के टच में आते ही वो फिर से काले हो जाते हैं और हम हफ़्ते भर का वेट करते हैं कि डेली डेली हम वो सोल्यूशन नहीं बनाते। बट ये वाला जो सोल्यूशन है, आप इसको बनाकर सालों स्टोर कर सकते हो। एक बार बनाना है और महीनों आपका चलेगा और इसका यूज़ करेंगे, आप डेली यूज़ कर सकते हैं और डेली ही आपके बर्तन एकदम से नए जैसे रहेंगे। बहुत ही अच्छा वीडियो है, बहुत ही कम पैसे में ये सोल्यूशन बनकर तैयार हो जाता है। किस तरीके से इसको प्रिपेयर करना है वीडियो में मैं आगे आपके साथ शेयर करूँगी। सबसे पहले मैं सारे ही बर्तनों को क्लीन कर कर दिखा दूँ, जिससे कि आपको यकीन हो जाए कि हाँ ये कितने अच्छे से काम करता है, जिससे कि आप अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी ये वीडियो शेयर कर पाएँ और उनकी भी हेल्प कर पाएँ। क्योंकि बर्तन देखिए सभी के घर में होते हैं, पीतल, स्टील, ये सारे बर्तन सभी के यहाँ होते हैं। तो यहाँ पर आपने देखा, जैसे ही जो पाउडर मैंने बनाया है, इस लोटे से टच किया है जो कि तांबे का है, ये एकदम से नया जैसा हो गया है। अगर आप भी इसी तरीके से बर्तनों को क्लीन करना चाहते हैं तो वीडियो में बने रहें, वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। अगर आप इसको बनाकर यूज़ करते हैं तो प्लीज़ मेरे साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा। साथ ही चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तांबे का लोटा तो एकदम से साफ हो गया, जैसे कि आपने देखा है। बहुत सारी टिप्स मैंने शेयर की हैं तांबे के बर्तन साफ करने के लिए। आज ये एकदम से नया तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमने लोहे की कढ़ाई ले ली, आपने देखी थी एकदम से साफ थी, साफ की हुई रखी थी, जो कि नॉर्मली हम करते ही हैं। बट आप इस पाउडर से देखिएगा कैसे ये एकदम से नई जैसी हो जाएगी, जैसे कि अभी अभी आप मार्केट से लेके आए हैं। इतनी अच्छी इसमें शाइन आ जाएगी। सिर्फ लोहा ही, लोहे की कढ़ाई ही नहीं, मतलब लोहे के बर्तन ही नहीं, स्टील के हों, एल्युमिनियम के हों, जो भी बर्तन आपके पास हैं वो सारे ही इस पाउडर से क्लीन हो जाएँगे। तो है ना कितना यूज़फुल सा। तो फिलहाल देखिए लोहे की कढ़ाई एकदम से साफ हो गई है। मैं इसको आपको धोकर दिखा रही हूँ कितने अच्छे से शाइन कर रही है, आपके सामने लाइव रिजल्ट है। इसी तरीके से हम एल्युमिनियम के बर्तन को भी क्लीन करेंगे। तो ये देखिए हमारी लोहे की कढ़ाई साफ हो गई। अब ये देखिए एल्युमिनियम की, देखिए एल्युमिनियम के कुकर, चाय फ्राइंग पैन, बहुत सारे हमारे पास बर्तन होते हैं जिसको कि हम डेली क्लीन करते हैं और एल्युमिनियम के बर्तन बहुत जल्दी से काले हो जाते हैं। तो ये कढ़ाई साफ की हुई रखी थी, जो कि नॉर्मली हम करते ही हैं, बट इस सोल्यूशन से आप देखिएगा कितने अच्छे से ये चमकने लगती है, एकदम से नई जैसी हो जाती है ये भी। तो इसी तरीके से आप भी बर्तनों को साफ कीजिएगा। और देखिए जितना भी कालापन है सारा निकल चुका है। मैं इसको पानी से धोकर आपको दिखाती हूँ कढ़ाई एकदम से शाइन कर रही है, नई जैसी हो गई है। तो इसी तरीके से आप इसको बनाइएगा और यूज़ कीजिएगा। सेम पीतल भी देख लीजिए, पीतल की ये परात है, मतलब जो प्लेट है, थाल है पूजा की। अब देखिए दीपावली है ही, कल परसों की दीपावली है, तो उसको बर्तन आप क्लीन करेंगे तो इस तरीके से आप इजीली क्लीन कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि इस पाउडर को, इस सोल्यूशन को बनाने में आपको मेहनत लगेगी, सेकंडों में बन जाता है और घंटों वाला काम सेकंडों में कर देता है। तो यहाँ देखिए जो पीतल की हमारी परात थी, पूजा के बर्तन अब साफ करेंगे दीपावली पर, तो ये बस सोल्यूशन दे, वीडियो देखने के बाद तुरंत बनाइए और यूज़ कीजिए। कैसे बनाना है चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमने लेना है एक मिक्सी का जार। तो यहाँ देखिए हमने मिक्सी का जार ले लिया है। अब इसके अंदर हमें डालना है नॉर्मल गेहूँ का आटा, जो कि आप अपने घर में रोटी बनाने के लिए यूज़ करते हैं। तो यहाँ आप देख रहे हैं कितना हमने आटा लिया है। इससे इसकी क्वांटिटी बढ़ जाती है और बर्तनों को क्लीन करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प होती है। तो यहाँ देखिए हमने थोड़ा सा आटा ले लिया है, साथ इसमें डाला है डिटर्जेंट। जो भी डिटर्जेंट, जो भी आप बर्तन, कपड़े धोने वाला पाउडर अपने घर में यूज़ करते हो वो ले लेना है, वो इसमें डाल देना है। और हाँ, ये जो पाउडर है ये प्रतिमाओं को साफ़ करने के लिए नहीं है, मीन्स अपने भगवान की जो मूर्तियाँ उनको साफ़ करने के लिए नहीं है, ये सिर्फ बर्तन साफ़ करने के लिए है। साथ ही हमने इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा साइट्रिक एसिड। तो यहाँ देखिए हमने थोड़ा सा इसको नींबू का सार भी बोलते हैं, तो हमने ये डाल दिया है। अब इसको, इसमें हम थोड़ा सा आप चाहें तो कलर डाल सकते हैं। तो यहाँ पर पहले तो मैंने इसको बंद कर दिया, पर फिर मुझे लगा कि चलिए मैं थोड़ा सा कलर इसमें डाल देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने डाला तो ऑरेंज कलर था, बट पता नहीं कौन सा कलर बन के तैयार हो गया है, ये ब्लू कलर हो गया है, क्योंकि जो डिटर्जेंट हमने यूज़ किया था वो ब्लू कलर का था, इसीलिए थोड़ा सा ब्लूइश कलर में बनकर तैयार हो गया है। तो यहाँ देखिए हमने बहुत ही थोड़ा सा इसके अंदर कलर ऐड कर दिया है। कलर डालने के बाद, वैसे मैं इसमें कलर नहीं डालती, बट मैं वीडियो शेयर कर रही थी इसीलिए मैंने इसमें थोड़ा सा कलर डाल दिया है। तो बस हमें इसमें इस तरीके से थोड़ा सा कलर डालना है और इसको एक से दो बार ही बस चलाना है। देखिए कितने सेकंडों में बनकर तैयार हो जाता है। और ये सारी चीज़ें हमारे घर में होती ही हैं, बस आपको साइट्रिक एसिड लाना होगा। साइट्रिक एसिड नहीं ला रहे हैं तो आपके घर में आमचूर पाउडर है, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। बस ये देखिए हमारा ये सोल्यूशन पाउडर बन के तैयार हो गया। अभी आपका महीनों चलेगा। देखिए कितने कम बजट में आपने ये सोल्यूशन बना लिया और सारे ही बर्तन साफ हो जाएंगे। ऐसा नहीं है कि पीतल और स्टील के, पीतल और तांबे के बर्तन ही साफ होंगे, सारे ही घर के बर्तन एक से चमक जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने सारी ही चीज़ें आपके साथ शेयर कर दी हैं कि बर्तन कैसे कैसे क्लीन हो जाते हैं, साथ ही पाउडर किस तरीके से बनाना है। तो देर किस बात की है, फटाफट से जाइए अपने किचन में और ये सोल्यूशन बनाकर तैयार कर लीजिए और महीनों तक इसका यूज़ कीजिए।
साथ ही अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर कीजिए, जिससे कि वो भी अपने घर के बर्तनों को आसानी से क्लीन कर पाएँ। कुछ भी बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है, घर में ही ये सारी चीज़ें आप प्रिपेयर कर सकते हो। होप करती हूँ वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर से कीजिएगा। साथ ही एक रिक्वेस्ट है, चैनल पे फ़र्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, जिससे कि आने वाली ऐसी यूज़फुल सी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और एक कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा आप मुझे किस शहर या किस सिटी से देख रहे हैं, जिससे कि मैं आपका थैंक थैंक्स कर पाऊँ और मैं जान पाऊँ कि मेरी वीडियो कहाँ तक पहुँच रही है। होप करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा। तो जहाँ पर मैं इस वीडियो का एंड करती हूँ। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। Thanks for watching, bye bye, take care and Radhe Radhe and happy Dhanteras.